जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 12 मई 2021 बुधवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रह नक्षत्र व चंद्रबल के प्रभाव से आज का दिन 12 में से 6 राशि वालों के लिए खास रहेगा। तो इन छह राशियों में आज है मेष, मिथुन, कर्क, तुला, वृश्चिक और कुंभ राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज वैशाख मास शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है, बुधवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत कृतिका नक्षत्र से होगी और मेष राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल पाँच बज के बत्तीस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम सात बज के दो मिनट पर होगा। और आज राहु काल दोपहर बारह बज के सत्रह मिनट से आरंभ होकर के तो दोपहर एक बज के अट्ठावन मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ नया व मांगलिक कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से बचें। और आज दिशा शूल रहेगा उत्तर दिशा में। तो आज के दिन आप उत्तर दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। उत्तर दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धा पूर्वक पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज अभिजीत मुहूर्त उपलब्ध नहीं है। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी जन्म राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज का दिन आपके लिए सौभाग्यशाली साबित होगा। कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता के योग रहेंगे। वैसे व्यावसायिक क्षेत्र में काफी प्रयत्न करने के बाद आर्थिक सफलता भी आपको मिलेगी। आज शत्रुओं से संभल करके काम करें, आपकी सामाजिक ख्याति को नुकसान पहुंच सकता है। संतान पक्ष से निराशाजनक समाचार सुनने से मानसिक तनाव मिल सकता है। विद्यार्थी वर्ग को शिक्षा के क्षेत्र में कुछ व्यवधान हो सकते हैं, लेकिन गुरुजनों के सहयोग से आपकी बाधाएं दूर होगी। सायंकाल के समय काफी समय से अटके हुए कार्य बनने की संभावना रहेगी। लाइफ में नवीनता और मधुरता बनी रहेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 6 है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको गणेश जी के इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम गण राजाय नमः।
तो ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी, भगवान गणेश जी की भी कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन संतोष और शांति के साथ व्यतीत करें, बेहतर होगा। राजनीतिक क्षेत्र में किए गए प्रयास सफल होंगे और आपकी ख्याति का विस्तार होगा। साथ ही सत्ता का सहयोग आपको मिलता रहेगा। नया कार्य शुरू करने के लिए जीवन साथी का सहयोग व सानिध्य आपको मिलेगा और संतान पक्ष से कुछ राहत की खबर आपको मिलेगी। कार्य क्षेत्र में आपके प्रोजेक्ट से आपको लाभ होगा, जिससे आपकी पद व प्रतिष्ठा में वृद्धि के योग हैं। सायंकाल के समय कुछ अप्रिय व्यक्तियों से मिलने से अनावश्यक कष्ट का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए आज आपको सतर्क रह करके कार्य व्यवहार करने की आवश्यकता है। तो आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको गणेश जी के इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम उमापुत्राय नमः। तो ऐसा करने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मधुर वाणी से आज आपको नए अवसर की प्राप्ति होगी। रोजगार में बदलाव के बारे में विचार आप कर सकते हैं और संतान पक्ष की शिक्षा या किसी प्रतियोगिता में सफलता का समाचार मिलने से मन आपका हर्षित होगा। भाई बहनों के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे और पारिवारिक बिजनेस में वृद्धि के लिए बातचीत आप करेंगे। कोई नई प्लानिंग आप कर सकते हैं। आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत रहेगी। निवेश करने से आपको लाभ होगा। माता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। सायंकाल के समय कोई, कोई रुका हुआ कार्य आपका पूरा होगा और परिवार के साथ मांगलिक कार्यों में सम्मिलित होने का अवसर आपको मिल पाएगा। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप आपको करना चाहिए। ओम गणेश्वराय नमः। तो ऐसा करने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। व्यापार में नए सौदे से लाभ की स्थितियां बेहतर होगी और रोजगार के क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। साथ ही आजीविका के क्षेत्र में प्रगति होगी। भूमि, भवन, वाहन की खरीदारी के प्रबल योग है। सामाजिक कार्य में बढ़ चढ़कर के हिस्सा लेने से आपकी मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और संतान के दायित्व की पूर्ति होगी। व्यापारिक यात्राओं से स्थिति सुखद व लाभदायक रहेगी। पारिवारिक वातावरण सुखद रहेगा। सायंकाल के समय रिश्तेदारों के आगमन से सुसमाचार मिलेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ सत्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा।
आज आपका भाग्यशाली अंक एक है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आज विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम विद्याधराय नमः। तो ऐसा करने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आपके नेतृत्व में किए जा रहे कार्यों में आपको सफलता मिलेगी और आपके प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि होगी। मित्रों के साथ आमदनी के नए स्रोत बनेंगे और वाणी की सौम्यता, सरलता से आपको सम्मान मिलेगा। विद्यार्थी वर्ग को शिक्षा प्रतियोगिता में विशेष सफलता के योग हैं और विदेश या दूर जाने की इच्छा पूरी हो पाएगी। रोजगार के क्षेत्र में स्थितियां और भी बेहतर होगी और अधिकारियों के साथ संबंध आपके मजबूत होंगे। जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान आप करें तो बेहतर होगा, इससे आपके रिश्तों में मजबूती आएगी। सायंकाल का समय मित्रों और प्रियजनों के साथ आमोद प्रमोद में व्यतीत होगा। तो आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम गम गणपतये नमः। तो ऐसा करने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि विदेश या दूर से व्यापार करने वालों को लाभ मिलेगा और सकारात्मक परिणाम आपको मिलेंगे। रोजगार व्यापार के क्षेत्र में जारी प्रयासों में अकल्पनीय सफलता आपको मिलेगी। संतान पक्ष से भी संतोषजनक समाचार मिलेंगे। दोपहर पश्चात किसी कानूनी विवाद या मुकदमे में जीत आपके लिए खुशी का कारण बन सकती है। शुभ खर्च व कीर्ति में वृद्धि होगी। पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें और एक बार पूरा चेकअप अवश्य करावें। संवेदनशील मुद्दों पर परिवार के साथ विचार विमर्श अवश्य करें और लाइफ में नवीनता और मधुरता बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप आपको करना चाहिए। ओम गणाधिपाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपके चारों ओर सुखद व सकारात्मक वातावरण रहेगा। आपके निर्णय से घर परिवार के सभी सदस्यों की खुशियां बढ़ेगी। साथ ही कई दिनों से चली आ रही धन की लेन देन की समस्या हल हो जाएगी। अटके हुए धन की प्राप्ति के योग हैं और पिता के मार्गदर्शन से आय के नए स्रोत बनेंगे। परिवार के साथ घूमने फिरने की योजना बना सकते हैं। जमीन जायदाद प्रॉपर्टी खरीदने के बारे में प्लानिंग आप कर सकते हैं। आपके प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि होने से शत्रुओं की संख्या में बढ़ोतरी होगी, लेकिन आप अपने बुद्धि कौशल से शत्रुओं को भी मित्र बना सकेंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा।
आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम विघ्नहराय नमः। तो ऐसा करने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि पिता और बड़े भाई का मार्गदर्शन आपको कई समस्याओं से निजात दिलाएगा और व्यापार को व्यवस्थित करने का अवसर भी आपको मिलेगा। अपने स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखें, हर छोटी बड़ी समस्या पर सलाह, विचार विमर्श अवश्य करें। विद्यार्थी वर्ग को विदेश में या दूर शिक्षा प्राप्त करने के लिए सहपाठियों और गुरुजनों का सहयोग मिलेगा। लाइफ में एक नई ऊर्जा आपके रिश्तों को मजबूत करेगी, आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा, लेकिन धन के लेन देन में सावधानी बरतें। सायंकाल के समय मित्रों के साथ हास परिहास में समय व्यतीत होगा। तो आज आपको भाग्य का साथ तिरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम विघ्नहराय नमः। तो ऐसा करने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। व्यापार व्यवसाय में कड़ी मेहनत से लाभ की स्थितियां बेहतर होगी। आपके विरोधी भी आपकी प्रशंसा करेंगे। ससुराल पक्ष से अटका हुआ धन प्राप्त हो सकेगा। किसी मित्र की सहायता करने का अवसर आपको मिलेगा और आपके मधुर वचन परिवार की समस्याओं से निजात दिलाएंगे। भाई बहन की तरफ से कोई शुभ समाचार आपको मिलेगा और विवाह योग्य जातकों के लिए अच्छे प्रस्ताव मिल पाएंगे। आजीविका के क्षेत्र में चल रहे नए प्रयास फलीभूत होंगे। सायंकाल का समय परिवार के साथ व सामाजिक एवं सांस्कृतिक कार्यक्रमों में भाग लेने का अवसर आपको मिलेंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम वरदाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। जीवन साथी का सहयोग हर दम पर आपको मिलेगा, लेकिन उनके स्वास्थ्य का आप ध्यान रखें। पिता का सहयोग मुश्किल हालातों को पार करने में मदद करेगा। धार्मिक यात्रा पर जाने से मानसिक शांति आपको मिलेगी। माता पिता का विशेष आप ध्यान रखें। आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने के लिए किए जा रहे प्रयास सब सफल होंगे और आकस्मिक धन लाभ के योग भी बन रहे हैं। कार्य क्षेत्र में अधीनस्थ कर्मचारियों का आदर व सहयोग भी पर्याप्त मात्रा में मिलेगा। सायंकाल के समय किसी बड़े झगड़े या विवाद में आपको पड़ने से बचना चाहिए। तो आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक एक है।
शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम बुद्धि प्रदाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन मिश्रित परिणाम देने वाला है। विद्यार्थी वर्ग को प्रतियोगी परीक्षा में अच्छे अंक पाने के लिए अधिक परिश्रम की आवश्यकता रहेगी। शत्रु आपको नुकसान पहुंचाने की पूरी कोशिश करते रहेंगे, लेकिन आप सभी चुनौतियों को पार कर लेंगे। आर्थिक स्थिति आपकी मध्यम रहेगी, लेकिन किसी भी प्रकार का निवेश आपको हानि आज दे सकता है। पारिवारिक दायित्वों की पूर्ति के लिए व्यस्त रहेंगे और खर्च आपके बढ़ेंगे। सायंकाल में कोई विपरीत समाचार सुनकर के अकस्मात यात्रा पर आपको जाना पड़ सकता है। तो आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 4 है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम गणाधिपाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज का दिन संतान की चिंता तथा उनके कार्यों को पूरा करने में व्यतीत हो सकता है और दाम्पत्य जीवन में कई दिनों से चला आ रहा गतिरोध खत्म होगा। बाहर घूमने फिरने जाने की प्लानिंग आप कर सकते हैं। रिश्तेदारों के साथ धन का लेन देन करने से आपको बचना चाहिए, वरना आपके संबंध खराब हो सकते हैं। धार्मिक यात्रा और पुण्य कार्यों पर खर्च करेंगे तो बेहतर दिन होगा। विद्यार्थी वर्ग को अपने भविष्य के लिए नई संभावनाओं की तलाश करना चाहिए। व्यापारिक क्षेत्र में आ रही रुकावटें वैसे आपकी दूर होगी। आर्थिक स्थिति में सुधार हेतु आपको कई प्रयात प्रयत्न करने होंगे और नई आय के नए नए स्रोत का विकास आप कर पाएंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ 84% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 9 है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपको इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। ओम वरदाय नमः। तो ऐसा करने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।